लाखों अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं, लेकिन चुनाव भी बहुत करीब है 2024 का, बट उसके बाद भी कोई सकारात्मक खबर निकल करके नहीं आ रही है। बहुत ही यहाँ पर स्थिति खराब है उन लोगों की, समझ लीजिए जिन लोगों ने एक उम्मीद से डीएलएड किया होगा और यहाँ पर लगातार उनके हाथ से चीज़ें निकल रही हैं। एक ग्रेवियंस के माध्यम से जानकारी मांगी गई थी डिपार्टमेंट से कि शिक्षक भर्ती को लेकर के क्या प्रक्रिया है, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। चौदह दस दो हज़ार तेईस को ये रिपोर्ट आई है, इसमें क्या कहा जा रहा है वीडियो को शुरुआत से अंत तक देखिएगा। इसके अलावा आप अपनी स्क्रीन पर ये वाली खबर तो देख ही चुके होंगे जिसमें योगी आदित्यनाथ जी ने कुछ कहा है शिक्षक भर्ती से संबंधित। इसके अलावा न्यूज़पेपर में भी आपने देखा होगा कि नई नियुक्तियों होने तक सेवानिवृत्त शिक्षकों की सेवाएँ ली जाएँ, माननीय आपके आदित्यनाथ योगी का ये बयान है। यहाँ पर इस ग्रेवियंस के माध्यम से पूछा गया था, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, कहा जा रहा है कृपया साफ साफ बता दीजिए शिक्षक भर्ती आएगी, अगर नहीं आएगी तो कब तक। उनहत्तर हजार के बाद आज तक भर्ती नहीं आई। युवा कब तक किताब पकड़े हर रोज इंतजार करे। अगर अनुपात समानुपात ठीक है तो कोई बात ही नहीं, लेकिन सर साफ साफ बताएँ प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब आएगी, सुपर टेट कब होगा, कब यूपी टेट। आयोग के नाम पर गलत आख्या ना देना, जो भी आपकी योजना है वो लिखित में बताएँ। यहाँ पर आगे पूरी इस डिटेल को यहाँ पर लिखा गया है कि प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके करीब आठ लाख प्रशिक्षित नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के इंतजार में हैं। पिछले तीन वर्षों से बेसिक शिक्षा विभाग में कोई नई शिक्षक भर्ती नहीं आई है। डीएलएड परिवार के लाखों लाख प्रशिक्षित दर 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 भटक रहे हैं। ज्ञात है कुछ दिन पूर्व सरकार द्वारा बेसिक शिक्षा विभाग में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती प्रकरण के दौरान सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर स्वीकार किया था कि इक्यावन हजार एक सौ बारह पद रिक्त हैं। अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में करीब बाईस हजार सीटें खाली रह गई थी, जो नई भर्ती में जोड़ा जाए। अन्य वर्षों की तुलना में नौनिहालों का प्रवेश पिछले वर्ष सर्वाधिक हुआ है। प्रत्येक वर्ष पंद्रह हजार से बीस हजार शिक्षक सेवानिवृत्त भी होते हैं। अतः सत्तानवे हजार भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ करें। अतः श्रीमान जी से निवेदन है कि आप हमारे अधिकारों की रक्षा करें एवं आने वाली भर्ती में डीएलएड बीटीसी को प्राथमिकता दें, क्योंकि इनकी संख्या पर्याप्त हो चुकी है। बेसिक में जल्द बड़ी भर्ती का विज्ञापन जारी करके एकेडमिक प्लस एस्टेट की मेरिट से भर्ती प्रक्रिया पूर्ण करें। समस्त डीएलएड परिवार आपका आधारी रहेगा। हालांकि इसमें कहीं ना कहीं ग्रामेटिकल त्रुटि है लिखने में, उसको लेकर के आप व्यंग कर सकते हैं। यहाँ पर इसका केस क्लोज हो चुका है। रिमार्क में सिर्फ इन्होंने ये लिख दिया है कि वर्तमान में भर्ती हेतु योजना अनुबंधित नहीं, ऐसा इनका कहना है। और ऑफिसर के नेम आप देख पा रहे होंगे, joint secretary government of Uttar Pradesh, chief minister secretariat, room number वगैरह इनका डिटेल दिया गया है। ठीक है, यानी जो सरकार के अधिकारी हैं उन्होंने अभी ये बयान दिया है कि वर्तमान में भर्ती हेतु योजना कोई भी अनुबंधित नहीं है। अब क्या ही बताया जाए, आपको घरों से निकलना होगा और आने वाले इलेक्शन में भर्ती नहीं तो वोट नहीं, ठीक है। एक ही आपके पास ऑप्शन बचा है, उसका ही आपको उपयोग करना है। यहाँ पर 219 प्रधानाचार्यों को जो नियुक्त पत्र बांटे गए हैं, उसमें मुख्यमंत्री साहब का ये कहना है कि जब तक नई शिक्षक भर्ती नहीं होती, अभी तो इनका कोई प्लान ही नहीं है, फिर भी ये कह रहे हैं कि जब तक नए शिक्षकों की नियुक्ति नहीं होती है, अगर कहीं पर सीट खाली है तो जो रिटायर होने वाले टीचर हैं उनका कार्यकाल बढ़ा दिया जाएगा, यानी रिटायर तो वो हो जाएंगे लेकिन उनसे सेवा ली जाएगी, उसका मानदेय दिया जाएगा। इसको लेकर के इनका बयान है। इस बारे में आपके क्या कुछ विचार हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए। और आप लोग सिर्फ एक वैकेंसी के भरोसे ना रहिए, आप डी ट्रिपल एस बी आने वाली, बिहार में जो शिक्षक भर्ती आने वाली है छः से लेकर के बारह तक, उसके लिए आप तब तक के लिए तैयारी कीजिए। इस वीडियो में इतना ही।